सीरल कुछ रंग प्यार के ऐसे भी में देव विजाय के घर में घर जमाई बनकर आ जाता है रहने अपनी बेटी सुहाना के लिए सीरल कुछ रंग प्यार के ऐसे भी में बहुत बड़ा ट्विस्ट आने वाला है ये तो आप सभी जानते हैं कि सुहाना ने देव और सुनाक्षी के सामने शर्ट रखी है कि वो दोनों एक साथ रहें नहीं तो वो उन दोनों को छोड़के हमेशा के लिए कॉलकता चली जाएगी ये बाद सुनकर देव सुनाक्षी सुहाना को समझाने की कोशिश करते हैं कि ऐसा नहीं हो सकता है लेकिन वो नहीं मानती उसके बाद सुनाक्षी और देव को अपनी बेटी की खुशियों के लिए बहुत बड़ा डिसीजन लेना होता है उन दोनों के लिए सुहाना की खुशी से जादा कुछ भी नहीं है देव को सुहाना साथ साल बाद मिली है और वो नहीं चाहता कि उसकी बेटी उसे चिन जाए वो अपनी बेटी से दूर रहना नहीं चाहता और इसलिए वो दोनों अप सोहाना की खुशी के लिए डिसाइड करते हैं कि वो दोनों अपने परस्थर डिफरेंसेस भुला देंगे और साथ रहेंगे जैसे उनकी बेटी चाहती है सोनाक्षी के घर में सौरब की शादी की तयारिया चल रही होती है कीतने में देव बोसाऊस आजाता है ऐसे में सोनाक्षी देव को बोलती है की वो बोसाऊस में आके रह सकता है और सौरब और रॉनिटा की इंगेजमेंट के दिन देव बोसाऊस में एंट्री लेता है और अब वो घड जमाई बनकर यहां रहेगा लेकिन ये बात सुनकर विजवाय सोनाक्षी पर बहुत चिलाता है अब देखते हैं कि क्या विजवाय देव को बोसाउस में रहने देगा या नहीं पहले शोह से जुड़ी सारी अपडेट्स जानने के लिए प्लीज सब्सक्राइब अस